So everyone अगर आप Initial Public Offer यानी IPO में पैसा इंवेस्ट करते है या करने के बारे में प्लान बना रहे है तो आपके लिए ये सब्ताह बहुत शांदार रहने वाला है So friends इसी के सांथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन के आल पे सलेक्ट कर लीजिएगा आपको IPO मार्केट में पैसा कमाने का शांदार अफसर मिलने जा रहा है इस हफते करीब अथारा सो करोर रुप्य वैल्यू के तीन IPO खुलने जा रहे हैं इन IPO में आप 12 से 15 दिसंबर 2022 तक पैसा लगा सकते है इसमें आटो मोबाइल सेक्टर में काम करने वाली लैंडमार्क काज शराब बनाने वाली कमपनी सुलावाई न्याद्स और फाइनेंशियल सर्विस देने वाली फामबांस होल्डिंग शामिल है लैंडमार्क काज, मर्सिडीस कारे बेचने वाली प्रीमियम आटोमोटिव रिटेलर लैंडमार्क काज कमपनी अपना IPO लेकर आ रही है इस कमपनी ने IPO के लिए अपना प्राइस बैंड टै कर लिया है 13 से 15 दिसंबर के बीच ये IPO पबलिक इश्यू के लिए खुलने जा रहा है इस IPO का साइज 552 करोर रुपय है IPO के लिए 481-506 रुपय प्रती शेर प्राइस बैंड टै हुआ है IPO के तहट 150 करोर रुपय के फ्रेश शेर जारी किये जाएंगे 402 करोर रुपय के शेरों की बिक्री ओफर फोस सेल के तहट होगी लेंडमार्क काज IPO का लॉट साइज 39 शेर है एक रिटेल इंडिविजूल इन्वेस्ट 13 लॉट तक के लिए आवेदन कर सकता है अपर प्राइस बैंड के हिसाब से अधिक्तम 377 शेरों के लिए रुपय ते हुआ है IPO का साइज 960 करोर रुपय है यह IPO पूरी तरह ओफर फोस सेल पर बेस्ट है इसके तहट प्रमोटर, इंवेस्टर और अन्य शेरधार को द्वारा कुल 26,900,532 इक्विटी शेरों की बिक्री होगी सूलर विन्याद्स IPO का लॉट साइज 42 शेर है इसका IPO 12 दिसंबर को खुल कर 15 दिसंबर को बंध हो जाएगा प्राइस बैंड 256 माइनस 270 रुपय प्रती शेर है IPO का साइज 345.60 करोर रुपय है इस IPO के तहट 102 करोर रुपय के फ्रेश एक्विटी शेर जारी किये जाएंगे अबांस IPO का लॉट साइज 55 शेर है एक निवेशक 13 लॉट तक के लिए आवेदन कर सकता है अपर प्राइस बैंड के हिसाब से अधिक्तम 715 शेर के लिए 193.50 रुपय निवेश किया जा सकता है सो दोस्तों अगर आप इन तीनों IPO में किसी भी IPO का डिटेल एनालेसिस चाहते हैं कमेंट सेक्सन में जरूर लिखिएगा मैं आपके लिए डिटेल्स वीडियो जरूर लेकर आउंगा और अगर अभी तक ट्रेडर लर्निंग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये है